कबी अपने सोचा कि अर्थ की डियमेटर को कैसे ना पता नहीं पता है तो आपको ये वीडियो देखने की बहुत जरूरत है नमस्कार स्वागत है आपका हमारे चैनल दर्सस काउंटर में और आज हम बात करेंगे क्लास 11 का पहला चप्रा यूनिट्स और मेजरमेंट जहां पर हम लोग इन सब साथी सीजों के बारे में जानेंगे ठीक है जैसा कि चप्रा का नाम है यूनिट्स और मिजरमेंट तो हम लोग बात करेंगे पहले यूनिट्स की हमारे जनकारी के मताबिक जिरेट स्काव्ड कों से होती है तीन तरह की इनिट्स आप लोग को पता होती है CGS, FPS और MKS CGS वो यूनिट्स जो की बहुत छोटी यूनिट्स होती है स्मॉल यूनिट्स के लिए आता है सीफॉर सेंटिमीटर जीफॉर ग्राम एस फॉर सेकेंड FPS की बात तरहिए तो एफ आपके यह से यूके में फुट्स चलते हैं ठीक है व्यिट पॉण से मेजरमेंट की आता है और result M होता है अगर में बात करें यहां पर तो यह क्या होता है सेंटिमीक्र से मीटर हो गया किलोग्राम और यह सेकेंड्स फॉरस है क्योंकि हमारो जो बेसिक कि यह तरह की महरें पास यूट हैं और अगर फंडमेंडल कॉंटिय की बात के यह तो हमारे पास साथ तरह की फंडमेंडल कॉंटिय उसके लिए बाता हूं यह था वे अपको यह वीडियो मिल रहे होगी ठीक है अभी हम चालू करते हैं कि एक कोईशन एक कोईशन क्यों आ रहा है को कि अभी टॉपिक आने वाला वह डॉपिक क्या है पाल एक मैथा पालेक्स मेथेड क्या होता है यहां से बैटे बैटे क्योंकि कोई इंजी टेप तो हैं हमारे पास कि हम गए और रम ने सुधा एक नाप दिया कि सन के और यहां से लेके कि स्केल नाप दिया ऐसा तो कोई पता लगा हमें किस से तो जब इतना कुछ इंपॉर्टेंट है तो जरूर को जानना भी चीए तो उससे कुछ कोईशन के मताबिक समझ लेते हैं कि आपको एक एक बंदा है जो कि किसी टावर के पास खड़ा है ठीक है अब उस टावर के पास खड़ा है कि उसको पता नहीं कि कि पता लगा है उसने क्या लगाई उसने किया कि थीन सिथाई में उसके और थिद्वा में थिद्वेख को सब्सक्रा ε៲िए व्य तो मैंने यह distance measure करना था, मैंने यह distance measure करना था आप से, कि यह कितनी दूर है, ठीक है हम से, तो मैंने आपके ठीक, मेरे इस प्रावर का ठीक समय जो बहुत दूर object है, मैंने उसको target माल लिया, अब क्या किया, वही बंदा 100 meter दूर इस line के perpendicular जा रहा है, इस line के perpendicular 100 meter बंदा जा रह है, वह जो आप हो, मुझे कहीं और देख रहा है, किसी line में और यह किसी line में देख रहा है, तो जो diversion हुआ रहा, वह हुआ कुछ angle से, हम उस angle को माल लेते हैं, 60 degree, ठीक है, तो question अब यहाँ से पता लगता है कि भाई हमारे और इसके distance कितनी थी, ठीक है, बिलकुल clear, जो question clear हो है, और जो distance object है, उसको हमने O, और यह C रही है, यह C जो है, यह 100 meter इधर आता है, और इधर आने काद अब इसको एक diversion मिलता है, और वो angle मिलता है, आपको 60 degree है, है ना, तो आपने पता लगाना है कि यह distance, यह तो पता है, 100 meter, यह आपको पता लगाना है, ठीक है, parallax method यही कहता, for a very small angle, for a very small angle, theta is equal to, theta is equal to, अगर यह theta है, तो perpendicular upon base, यह 100 upon x, लेकि यह 60 जो है, small angle को है नहीं, तो जब small angle नहीं है, तो हम क्या लेंगे, 10, 10 का angle होता है, तो 10 theta is equal to this one, ठीक है, अब यह 60 degree दिया हुआ है, तो हम x is equal to 100 upon 1060 का सकते हैं, ठीक है, अगर आप चाहोँगे, तो अरह आसान से निकाल सकते हो, अब हम इस के इंतलाइस अ कर सकते हैं, सुस्पोस कहले कि हम earth के एक हिस्से पर हैं और दूसरे हिस्से इस्से पर हैं, ठीक है, एदर का इन दोनों के बीछ की चीज़ हमें बताए गए थी और इससे हम लोग सारी नोन डिस्टेंस सारी बड़ी बड़ी डिस्टेंस बेहत असानी पूर्वक निकाल लेते हैं ठीक है तो यह था हमारा कुश्चन मास हम लोग को अगर अब सपोस के लिए किलोग्राम आप अगर बात करोगे कि भाया यह तो निकोंगे इसमें एक किलोग्राम हाइड्रोजन है या एक किलोग्राम कार्बन यहां पर यूज करें तो यह बहुत छोटे पार्टिकल्स होते हैं इनके लिए किलोग्राम नहीं मेजर कर सकते हैं किलोग्राम या पाउंड तब तक तो ठीक है जब हम लोग मार्केट में जा रहे हैं और ग्रॉस कि एक कार्बन इसका का अटमिक senza रूट का लेना होता है तो यह बोलते हैं वन और मास यानी कि भप्र कलता है कि यह होता है और यूज से नोट करते हैं नेक्स रेंज ऑफ मास्स फिर से फ़री साइज ऑफ प्रोटॉन का फिर से आपके सामने एक स्क्रिम पे आ रहा क्या कि प्रोटॉन हाँ निप्योंस नुटियर साइटून ठीक है कुछ वारिस यसे अभी चलना है कोर्णा वारिस इनके जो ऑर्डर होते हैं का रेंज होता है ल अलिक होती है अपना देखा होगा उन्हार ग्रवसक्राइब घंट्रम अपाइंड करती है वह होगी ऑपास फिर नाशन फिल्चा कल लाबरटरी में उसके पास रिस्पॉंस बिल्टी है कि इंडिया का जो ऑईस्टी है वो मेंटेन रहे हो बाकि कट्री और या पूरत त्रोओर टाइम के में तेन रहा है ठीक है अब उसमें क्या होता है कि आप हम लोग वहाँ पर एक आटम का वाइबरेशन टेस्ट करते हैं यह वन सेकेंड कैसे में इदर किया गया पता है इसकेड मेla as a mismo क्लोड करते है और घखा डूरुन एक सेकेंड यो ऑसे तर टाम॑लियो औवहां से वहासे तो उसको उस एंपिय यसदि करता है है वो मिल вызते बैलंस करता है मेंटिन करता है ऑग को ठीक है तो यहाँ पर हम बात करने की म refresh जैसे बत करेंगे ने हैं तो ओर थी बात करते हैं तो रहते हैं कि यहां होते हैं वखले शिर पिखल gloss फ़स्त deber कर गड़ý एप जैसे एक सोटा सा कर रहे हैं कि आप अपने इस वाले स्केल तो अब स्केल काम लीस्ट काउन्ट क्या होता है स्केल में आप बात करोगे तो सेंटीमेटर करें कि यह इक सेंटीमेटर का 1 तीन चार फिर उसका पांच उससे छोटा कोई मिज़न नहीं तो एक सेंटीमीटर के दस पार्ट होते हैं तो यहां पर क्या हुआ वन बाइट 10 ऑफ सेंटीमीटर यह उसका लिस्ट काउंट या निकी वन अम वो उसका लीस्ट हाउंट तो एक वह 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 वन मिलिमेटर स्केल मेजर कर सकता है मिनिमम अब सब्सक्राइब कोई वैलिज ह है वह 1.2 mm की है अब अगर हमने स्केल से मिदर के तो हमारे पास मेल्यू क्या आगी 1 mm की है ना तो हम तो वह वह कोई लिए करेंगे अब क्या हुआ क्या हुआ था नहीं 0.2 अलगा तो यह 1 प्लस-0.2 म में चला गया यह होते हैं यह होता है लीस काउंट अर्र अब रेंडम क्या है जैसे माली आपके तंप्रेचर में अंतर का तंप्रेचर क्या है तो आम पीट के अंतर रखेंगे तो यहां का तंप्रेचर इससे अंतर होगा जैसे माले कुछ systematic errors हो सकते हैं for example आपने कोई measurement कोई device ली और device क्या है वो calibration में तोड़ासा error दिखा देगी वो बात नहीं हो रही है आप स्टॉप वर्च लगाते हैं स्टॉप वर्च में तोड़ासा time आगे पीछे हो गया तो ये calibration time में भी errors आ सकते हैं तो आज हम कुछ error के बारे में बात करेंगे बस इतना तकाज रखेंगे बट इसके numerical आपको लगाने होंगे और हम लोग next video फिरसे numerical लगाएंगे और वहां से चालू करेंगे इसको carry forward इस chapter का end करेंगे ठीक है तो फिलाल हम लोग बात कर लें किसकी errors क्या होते हैं आरन में तीन तरह की error होते हैं कौन-कौन से एक होता है absolute error दूसरा होता है relative error और तीसा होता है percentile अलाकि तीन होते हैं दूसरे के फूरत है absolute error क्या होता है कि suppose कर लिए आपके पास कई सारी values दी गई है A1, A2, A3, A4, A5 तो हमने तीन value लेते हैं तीन value केस में A1, A2 और A3 तो क्या करेंगे इन तीनों का mean कितना आया mean क्या होगा A mean A1 प्लस A2 प्लस A3 by 3 है ना तो क्या होगा error क्या होगा absolute error delta A1 यानि A1 में कितना error आ रहा है A1 में आ रहा है A1 – A mean है ना तो यह A1 कर रहा हो गया वैसे A2 का delta A2 कितना आ गया A2 – A mean और A3 कितना आ गया A3 – A mean most of the case में 3 में से 2 में क्या आएगा value यह positive आएगा और एक में negative most of the case में positive आती है कुछ में negative भी आती है अब ध्यान देगा कि क्या होगा ओपर और हम बात करें कि डेल्टा A जो आएगा वो हमारा positive ही आएगा mode में mode of delta A जो आएगा वो positive आएगा ठीक है यह clear रहे चलिए तो यह हो गया हमारे absolute error ठीक है मिन अद est Elizabeth कमोम है जो यहां हो भाइगा यह तीन तो अब में है कि अ़िटे अव n जिए हो जाएगा डेल्टा ए ब्लस डेल्टा ए 2 फ्लस डेल्टार इटी अ थरी अपान यह जालगा a मिंच अब बात करते हैं हम लोग रिलेटिव है तो लेकिवर क्या होता है डिटा अब ऑन यानिकि इसका मीन और इसका मीन ठीक है यह वाला मेन इन दोनों के बीच का रिलेशन जो होगा वो होगा हमारा रिलेटिव है ठीक है सिंपल अब बात करते हैं तो पर्सेंटेज और क्या होता है घंड़ दो होगा डेल्टा एमीन कि अपाउन यह मिन कि इंट्व एंड़रीक तो यह मारा पर्सेंटेज निकल कर जाएगा और यह हमारा होता है पर्सेंटेज तो कैसे निकाल लें आपको इस चीज को यूज करिएगा नहीं आएगा हम लोग यसे पताया कि नेक्स्ट कोशन में जैसे चलेंगे वैसे निवारिकल लगाएंगे तब ही हम लोग सुर्वात करेंगे तेल डाट घर में रहें सेफ रहें शुलक्षित रहें ठीक है अपने और अit करेंगे तो कि अंपको कि ने को यिजे स्थीज उना पकाल ले खलेमवाएंगे आकी जा पने ख़ार्में आफ स्थाएंगे चून में थाएंगे और